पुश्कार दोस्तों इश्वर सदयाव आपका भला करें और आपकी जोलिया इश्वर के आशेवाद से उसकी दया से उसकी रहमतों से सदयाव भरी रहें तो दोस्तों आज fitness और health से related जो मैं अपने वीडियो की series है उसमें एक नवीन चीज़ को जोड़ना चाहते हैं और वो है stroke stroke क्या होता है देखे मैं खुद एक medical astrology में researcher हूँ और women बिमारियों को समझना खान पान के आदतों को समझना और उसमें change करके कैसे हम अपने life को बहतरी ही मिना सकते हैं और कैसे किसी भी रोग के लक्षन को समझ कर चिकित्स के दवाओं के साथ साथ कुछ आप कह सकते हैं astrological उपायों के दवरक कैसे बिमारियों को कम करने का प्रयास कर सकते हैं वो मेरा पूरा प्रयास रहता है लेकिन आज इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ medical जो इसकी problems होती है stroke के और उसके लक्षनों को कैसे समझे उसके प्रकार को कैसे समझे और क्या आप चार विध्या डॉक्टर्स अपनाते हैं उसके बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहूंगी तो देखे stroke के जो कारण होते हैं वो mustache के जो tissues होते हैं इनमें oxygen और पोशिक तत्तों की कमी होने पर अब देखे के कारण क्या है stroke होने पर मस्तिश को oxygen और पोशिक ततों की आपूर्ति नहीं हो पाती है जिसकी वज़े से मस्तिश की जो कोशिकाएं होती है वो मृत होने लगती है देखे stroke मुक्यता जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं पहला हो तो होता है एस्कीमिक स्ट्रोक जो 85% एस्कीमिक स्ट्रोक ही होते हैं और जो 15% जो स्ट्रोक होता है वो brain hemorrhage के कारण होता है और brain hemorrhage का जो सबसे बड़ा कारण बता है डॉक्टर सके अनसार वो है high blood pressure तो यदि आपको high blood pressure है तो आप meditation करें, शान्त रहें और जब भी आपको high blood pressure जैसी समस्या होत पन्नो तो आप सीधे शवाशन में लेट कर अपने आपको बिलकुल relax करने का प्रयास करें otherwise बहुत जादा सोचने से और बहुत जादा tensions लेने से भी कभी-कभी brain hemorrhage जैसी समस्या हो सकती जिसके बारे में मैं आप से आगे बताऊंगी इसके अलावा stroke की जो प्रकार होते हैं उसमें जो सबसे पहला था वह ischemic stroke होता है ischemic stroke के अंदर thombotic stroke को भी शामिल क्या जाता है जो मस्थश्ट की रख्ति की आपुर्ती करने वाले धम्नियों में से किसी एक मेरक्त का थक्का बनता है थाम्बर्स बनता है तो throbotic stroke पड़ता है वह thakka धम्नियों में वसा के जमाव के कारण होता है जिसके कार्ण रक्त प्रभाव में वाधा हा जाते और इस अ सी को ही आप कह सकते हैं थ्रामोटेक स्टोप अब इक दूसरा जो इस टोप का प्रकार होता हो है, एमडॉलिक स्टोप मस्तेश को रक्त की आप उरते करने वाले किसी एक धमनी में मस्तिश के दूर किसी अन्य अंगाम तोर पे आपके रिदे में रक्त के थंबे थक्के बनने लगते हैं जो रक्त प्रवा के साथ बहे कर मस्तिश की रक्त धंडियों को सक्रा बना देते हैं और इस तरह के रक्त के थंबे को एंबॉलस कहा जाता है अब एक और प्रकार का stroke होता है जिसको ischemic stroke के अंदर रखते हैं जिसे TIA कहते हैं जिसका full form होता है transient ischemic attack इसको mini stroke के रूपने जाना राता है इसमें कम समय के लिए उसी तरह के लक्षन प्रकट होते हैं जिस तरह के लक्षन stroke के समय होते हैं मस्तिश के किसी हिस्से में थोड़े समय के लिए रखत आपूर्ती में कमी होने पर TIA की इस्तिती उत्पन हो जाती है जो 5 मिनट से भी कम समय तक रहती है अगर किसी व्यक्ति को TIA हुआ है तो इसका मतलब है कि मस्तिश की या हिदय की रखत की आपूर्ती करने वाले कोई धमनी आशिक तोर पर अवरुद हुई है या सक्री हुई है देखे इसके जो प्रमुक जो कारण होते हैं अगर आप देखे कि क्यों स्ट्रोक हो रहा है किसी भी व्यक्ति को यासी प्रॉब्लम क्यों क्रियेट होई तो सबसे पहले अपने लाइफस्टैल को देखे मैंने हमेशा अपने वीडियो में कहा है कि प्रिवेंशन इस बेटर स्लीप एनमीय अर्थात नीन समभन्दी समस्याइं जो भी होती हैं नीन दनाला रात में या अप्स्ट्रैक्टिभ स्लीप अपनिया में क्या होता है कि रात की समय ऑक्सिजन का चो स्तर होता है वो रुक रुक कर गिरताрь वही और दैरों के कारण भी स्ट्रोक का जोखिम करेंगे इसके लक्षनों की यह सबसे जादा इंपॉर्टन पार्ट है पूरे वीडियो का आप इसको बहुत ध्यान से सुनें कि यह कैसे आप इसको समझ सकते हैं क्योंकि देखें यह कैसी बिमारी है जिसका कोई घरेले उलाज नहीं हो सकता है इसके लिए आपको या इसका सुन हो जाना विशेश लूब से शरीर के एक तरफ के चहरे हाथ या पैर में अचानक सुन पन्या कमजोरी महसूस हो रहा दूसरा एक और रिजन हो सकता है एक या दोनों आखों से देखने में दिक्कत महसूस होना अचानक होता ह यह यह यहींकि बहुत दिनों सो अचानक एक है दोनों आखों से दुदलाया, काला दिखना और एक चित्रे दोरे चित्रे में दिखाई देना, इसके अलावा तीस सिरदर्द होना और साथी उल्टी आना, चक्कर आना है बिहोशी जैसे लक्षन हो तो तुरंत आप डॉक्टर के पास चले जाएं, इसके गवाए अपने परिजनों को तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं, और इससे भी पहले आप एक विशेश जो डॉक्टर ने इसके लिए एक जो प्रक अलक्षन बताये हैं, वो है आप उसको एक फास्ट एक मेथड होता है, जिसके दोर आप उसे समझ सकते हैं, फास्ट में अर्थात आम, बा, व्यक्ति की दोनों बाओं को उठाने को कहें, क्या वो व्यक्ति का हाथ गिर आ जा रहा है, या व्यक्ति हाथों को पुर ठाने में असमर्थ है, तीसरा S, स्पीच, व्यक्ति को एक साधारन वाक्य को दोहराने के लिए कहें, क्या उसकी आवाज में लड जो भी वहाँ पे उकलब्द है, सबसे पहले आप उनको दिखाएं, क्योंकि एक ऐसी बिमारी है, कि यदि इसका तुरंत 2-3 घंटे के अंदर इलाज मिल जाता है, तो व्यक्तियों को सही होते देखा गया, otherwise लंबा टाइम भी इतने के बाद, बहुत सारे रोगी ऐसे हैं, जो आज में बिस्तर पे ही पड़े रह जाते हैं, उनके क्लोटिंग भी मैं की पूरी रूप से खतम नहीं हो पाती है, तो मेरा यही आप से प्रातना है, कि पहले इसके लक्षन को समझे, कोई भी परशानी है, तो सबसे पहले डॉक्टर के पास जाएं, अब बात करेंगे इला जो दवाईयां दी जाती हैं, उसके अंदर ठक्के को गुलाने वाली थेरपी स्ट्रोक तीन गंटे के बीतर शुरू हो जानी चाहिए, अगर यह थेरपी नस के जरिये दी जा रहे हैं, तो जितनी जल्दी शुरू हो जाए, उतना ही अच्छा होता है, शीगर उप्चार हो पर अकीवल मरीज के जीवित रहने की संभावना बढ़ जाती है, बलकि जटलताएं होने के भी खत्रे काफी घड जाते हैं, इसके अलावा जो डॉक्टर्स होते हों रोगी को अस्परिन नामक दवाई भी देते हैं, दवा रखते के ठक्के बनने से रोकती है, इसी तरह से बहुत सारे अन्य इलाज भी डॉक्टर करते हैं, जैसे कि मस्तिस के तक सीधे दवाई पहुचाना, इसमें डॉक्टर्स व्यक्ति के कमर की एक धमनी में एक पतली और लंबी च्यूब डाल देते हैं, और इसे मस्तिस में ट्रोक वाली जगह पे ले जाते हैं, और कैथेटर के मादिम से उस भाग में टीपिए को इंजेक्ट करते हैं, यांतरिक रूप से ठक का हटाना है, इसमें डॉक्टर यांतरिक रूप से क्लॉट को तोड़ने और फिर ठक को हटाने के लिए पीडिस चक्ष के मस्तिस में छोटे से उपकरन को डालते हैं, और इसके लिए वे एक catheter का उप्योग करते हैं इसके अलावा भी और भी अन प्रकार होते हैं जिसके द्वारा डॉक्टर स्ट्रोक का इलाज करते हैं जैसे कि जो सोजन होते हैं वो व्यक्ति की गर्दन के सामने एक चीरा लगा कर कैरोटिट धमनी को खोलते हैं और कैरोटिट धमनी में चीरे के बगैर जांग से एंजियोग्राफिक के तरह कैरोटिट आर्टरी में डाल कर अवरोध को दूर कर दिया जाता है जिससे मरीजों को रहात मिलने लगती है लेकिन देखें ये सारे medical terms है एक जो अच्छा neurologist या neurosurgeon होता है वो इन चीजों को बहुत अच्छे तरीके से समझता है जानता है लेकिन हमारा जो सबसे पहला प्रयास होना चाहिए वो होना चाहिए लक्षन को समझना उस लक्षन को समझते हैं तुरन medical ilas रोगी को देना और इसके अलावा जिन लोगों के घर में इस तरह के स्ट्रोक के पेशन्ट हैं और आपकी दवाईयां भी चल रही है तो मैं आपको एक उपाय भी देना चाहूंगे घरेलू कि आप अपने जितने रोगी हैं जो आपके घर में स्ट्रोक के पेशन्ट से हैं उनके हाथों और पैरों के जो तलवे होते हैं मतलब हाथ की हतेली अंदर बारी जो सफेद पाट होता है और दोनों पैरों के तलवे पे 20 से 25 मिनट निम्बो के छिलके को यदि आप सुबे शाम दोनों टाइम रगड़ते हैं तो उससे भी ब्रेन की जो अच्छी होती है मजबूत होती है और क्लॉटिंग में धीरे-धीरे घुनने लगती है तो दोस्तों आशा करते हूं कि यह वीडियो आपके लिए ही नहीं वरन बहुत सारे लोगों के लिए बहुत जादा यूसफुल रहेगा शायद अगर मेरा यही प्रयास की अगर एक भी व्यक्ति को इसका फायदा पहुँचेगा तो मेरा इस वीडियो को बनाने का मकसद पूरा हो जाएगा तो दोस्तों इश्वर आप पे सदय भला करें और आप पर अपनी रहमते बरसाएं उसके साथ ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार